हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे BA Program के Semester 3 और Semester 4 के लिए हिंदी गद्य उद्भव और विकास, हिंदी ख यानी कि hindi B करने वाले हम। और ये हमारा GENERIC ELECTIVE सब्जेक्ट है और Chapter 4 कराऊंगा मैं आपका इसका Unit 3 का चैप्टर है ये। बालकृष्ण भट्ट के द्वारा लिखा गया निबंध है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको समझेंगे हम यहाँ पे। और इसकी पीडीएफ आपको फ्री पीडीएफ अवेलेबल हो जाएगी हमारे टेलीग्राम चैनल पे, एकलव्य स्नातक 1 के नाम से है, आप उसको ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ से आप इसकी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको कुछ पूछना है, कुछ डाउट है तो आप मुझे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे, एकलव्य स्टडी पॉइंट ये मेरा यूज़र नेम है, आप मुझे वहाँ पे मैसेज कर सकते हैं और मेरा नाम है सत्येंद्र प्रताप, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए वीडियो में आपको सबसे पहले थर्ड यूनिट को देख लेते हैं। थर्ड यूनिट में टोटल 2 चैप्टर हैं, फोर्थ चैप्टर हम यहाँ पे करने वाले हैं। देखिए ये जो जबान जो निबंध है ये किसके द्वारा लिखा गया है? बालकृष्ण भट्ट के द्वारा। और ये एक प्रसिद्ध ललित निबंध है, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। और मैं आपको ये कहूँगा कि अभी तक मैंने जितने निबंध कराए हैं, चाहे हिंदी ए से हो hindi B से हो, उसमें सबसे ज़्यादा जो आसान है, जो सिंपल है, वो यही निबंध है, क्योंकि आप इसको बहुत ही आसानी से समझ पाओगे। लेखक जो है वो इस निबंध के जरिए मनुष्य की जो 5 इंद्रियां हैं उसका उन्होंने विश्लेषण किया और बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से, बहुत ही रोचक अंदाज में उन्होंने इसका विश्लेषण किया है। जैसे कि देखिए क्या क्या हमारी 5 इंद्रियां कौन कौन सी होती हैं। एक होती है आंख। आंख का काम क्या होता है? किसी भी चीज को देखना, आंखों से हम देखते हैं। फिर हमारी दूसरी इंद्रिय है हमारी नाक। नाक से हम क्या करते हैं? सूंघ सकते हैं किसी चीज को, ठीक है। कान, कान से हम क्या करते हैं? किसी भी बात को सुन सकते हैं। कान क्या काम करता है? सुनने का काम करता है। फिर हमारी स्किन होती है, स्किन को हम हिंदी में बोलते हैं त्वचा। त्वचा से हम किसी चीज को महसूस कर सकते हैं, छू कर महसूस कर सकते हैं, ठीक है। और फिर हमारी एक इंद्रिय होती है जो होती है हमारी जिह्वा। जिह्वा को हम बोलते हैं जीभ। जीभ से हम क्या कर सकते हैं? इसको जबान कहा जाता है और इसी के ऊपर ये निबंध भी है। यानी जबान से हम किसी चीज को टेस्ट करते हैं। जब हम खाना खाते हैं तो हमें जीभ के द्वारा ही उसका टेस्ट पता लगता है। इसके अलावा हमारे बोलने के लिए भी, हमारी वाणी में भी जीभ का जो होता है बहुत ज़्यादा महत्व होता है। तो इस पूरे निबंध में जो लेखक का जो फोकस है वो केवल और केवल जिह्वा पे है। उसने सभी के गुण बताए हैं, ठीक है, लेकिन जिह्वा के ऊपर ही ये पूरा निबंध लिखा गया है। तो उसको थोड़ा ध्यान से समझेंगे डिटेल में। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो बहुत आसानी से समझ में आ जाएंगी, कुछ जगह पे आपको थोड़ा सा डिटेल में गहन अध्ययन करना पड़ेगा तब आपको समझ में आएगा। बाकी मैं आपको आसान भाषा में समझाऊंगा तो आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। देखिए आंख, नाक और कान, फिर त्वचा और जिह्वा, ये 5 इंद्रियां हैं जो मनुष्य के शरीर में होती हैं और इससे ही हम संसार के जो विविध विषय होते हैं उसके बारे में अनुभव करते हैं, समझते हैं। जैसे कि देखिए, संसार में अगर हम कुछ देख पा रहे हैं, चाहे हम कहीं घूमने जाते हैं, मान लो हम पहाड़ों में जाते हैं, तो हम पहाड़ों को देखते हैं, नदियों को देखते हैं। कैसे देखते हैं? अपनी आंखों से। तो वहाँ पे हमारी आंख जो हमारी इंद्रिय है उसके द्वारा हमें पता लग रहा है, ठीक है। कान के द्वारा हम नदियों के पानी के चलने की आवाज़ सुन सकते हैं, पत्तों की गड़गड़ाहट सुन सकते हैं, पंछियों के चहचहाना सुन सकते हैं, ठीक है। नाक के जरिए हम सूंघ सकते हैं फूल को या किसी और चीज़ को। त्वचा, जीवा, हर किसी जो हमारी इंद्रिय है सबका अपना अपना एक अलग रोल है। इन इंद्रियों के अभाव में, मान लीजिए मनुष्य के पास ये इंद्रियां ना हो, तो इसके अभाव में मनुष्य जो है वो सांसारिक विषयों का ज्ञान प्राप्त नहीं कर पाएगा। अब जब मान लो किसी व्यक्ति के पास आंख ही नहीं है तो वो कैसे देख पाएगा किसी चीज को, ठीक है, समझ रहे हो आप। तो इसी तरीके से आगे देखिए, ये इंद्रियां मनुष्य की विविध क्रियाओं को प्रेरित भी करती हैं। आगे समझते हैं, जो लेखक है, लेखक कहते हैं कि मानव की इन पांच इंद्रियों में जो जिह्वा होती है, यानी कि जो हमारी जीभ होती है, ठीक है, जो हमारी जीभ होती है, ये चारों इंद्रियों से बेहतर है। यानी कि जो हमारे लेखक हैं बालकृष्ण भट्ट जी, ये कहते हैं कि हमारी जो जीभ है वो चारों इंद्रियों से सबसे महत्वपूर्ण जो है वो केवल और केवल जीभ है। सभी इंद्रियों का सूक्ष्म अवलोकन करके उनकी तुलना वो जबान से करते हैं। वो उन्होंने क्या करा, सभी इंद्रियों का सूक्ष्म अवलोकन किया है, उसके बाद उन्होंने उसकी तुलना जबान से करी है। बाकी इंद्रियों से महत्वपूर्ण मानते हैं वो जबान को। इस निबंध में क्या है कि जो लेखक है उन्होंने जबान के बारे में बहुत विस्तार से बताया और बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से बताया है, ठीक है। और आगे समझेंगे हम एक एक चीज को। देखिए, निबंध में व्यक्तिगत जीवन के अनेक एग्जाम्पल दे रखे हैं, उदाहरण दे रखे हैं। उदाहरण के माध्यम से जो लेखक है उन्होंने जबान की तार्किकता और रोचकता के साथ हमको जबान को कैसे श्रेष्ठ है, यानी हमारी पांचों इंद्रियों में जबान श्रेष्ठ कैसे है, सबसे बेहतर कैसे है, उसके बारे में बहुत ही लॉजिकल जो तार्किक तरीके से समझाया हुआ है और तर्क दे रखा है। ये भी नहीं कि ऐसे ही हवा में कुछ भी बोल दिया, नहीं, एक एक चीज के पीछे तर्क दे रखा है जो कि हम आगे पढ़ेंगे, उदाहरण के साथ दे रखा है वो भी हम पढ़ेंगे, और बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से, रोचक, ठीक है, रुचिकर तरीके से समझाया हुआ है। भट्ट जी जो है इन्होंने इंद्रियों के गुण और दोष दोनों की समीक्षा की है। देखो, हमारी इंद्रियों के कुछ फायदे भी हैं तो कुछ उसके कुछ उसकी कमियां भी होती है, दोष भी होते हैं, उसको भी देखेंगे। इंद्र इन्होंने कहा है कि इंद्रियों को यदि हम नियंत्रण में रखें तो हमें उसके लाभ होंगे, यदि हम इंद्रियों को नियंत्रण में ना रखें तो उसकी हमें हानि भी होगी। यानी कि इंद्रियों पे अगर हमारा कंट्रोल है तो हमें उसके फायदे हो सकते हैं, और अगर हमारा इंद्रियों पे कंट्रोल नहीं है तो हमें उसके नुकसान हो सकते हैं। क्या फायदे हो सकते हैं और क्या नुकसान हो सकते हैं, ये भी इन्होंने बहुत ही रुचिकर तरीके से समझाया हुआ है। आगे देखेंगे, निबंध के शुरुआत में ही सभी इंद्रियों की चर्चा करते हुए जो बालकृष्ण भट्ट हैं वो कहते हैं कि हर इंद्रिय का काम अपना विशिष्ट होता है, ठीक है, और एक दूसरे से उसका कोई सरोकार नहीं होता। जैसे कि मान लीजिए, देखिए जो हमारी आंख होती है, आंख का काम क्या होता है? देखना।
ठीक है, यानी हर इंद्रिय का काम एक है। मान लीजिए हमारा कान है, कान का काम क्या है? सुनना, यानी कि कान का काम अलग है, आंख का काम अलग है, नाक का काम अलग है, स्किन जो होती है, जो त्वचा होती है, उसका काम हमारा अलग है, जबान का काम अलग है। यानी हमारे सभी इंद्रियों का जो कार्य होता है वो अलग होता है, उसका एक दूसरे से कोई सरोकार नहीं है। जैसे आंख से हम केवल देख सकते हैं, आंख से हम सुन नहीं सकते, इसी तरीके से कान से हम केवल सुन सकते हैं, कान से हम देख नहीं सकते। यानी हर इंद्रिय का एक विशिष्ट काम है और उसका दूसरी इंद्रिय से कोई सरोकार नहीं है। ऐसा कौन बता रहे हैं? लेखक बता रहे हैं। आगे देखो, उदाहरण दे रखा है, कहते हैं कि जिस प्रकार हम आंखों आंखों का काम देखना है, उसी प्रकार से कानों का काम सुनना है, और इन दोनों का एक दूसरे से कोई सरोकार नहीं है, कोई लेना देना नहीं है, कोई मतलब नहीं है। वैसे ही जैसे नाक का काम सूंघना होता है, स्पर्श से कोई लेना देना नहीं होता नाक का, ठीक है। इसी तरीके से इंद्रियों का जो प्राबल्य है वो केवल विषय में है, अपना विषय छोड़कर दूसरे के विषय में कोई अधिकार नहीं रखती। यानी कि हर इंद्रिय का अपना काम बटा हुआ है। आंख का काम क्या है? देखना है। कान का काम क्या है? सुनना है। नाक का काम क्या है? सूंघना है। तो सभी के अपने काम बटे हुए हैं, सब अपना ही काम करेंगे। आंख कभी कान का काम नहीं करेगी, कान कभी नाक का काम नहीं करेगी, नाक कभी त्वचा का काम नहीं करेगी, ये बताया जा रहा है, ठीक है। आगे देखते हैं, सभी इंद्रियों की महत्ता पर बात करते हैं, यानी कि जो लेखक है वो सभी इंद्रियों की महत्वता बताते हैं कि कितने महत्वपूर्ण है। निबंधकार इस निबंध में जबान को सबसे प्रबल, सबसे मजबूत और चारों इंद्रियों पर प्रभाव डालने वाला मानते हैं। ये कहते हैं कि जबान अपने क्षेत्र के साथ साथ अन्य इंद्रियों की सीमा में प्रवेश करके सबको प्रभावित करती है। अब देखो, अभी तक मैंने जो आपको बताया यहाँ पे ये एग्जाम्पल थोड़ा सा अलग है। मैंने क्या बताया कि सभी इंद्रियों के अपने काम हैं, सब इंद्रिय अपना काम करती हैं, ठीक है, कोई दूसरे का काम नहीं करती। लेकिन जो लेखक कहते हैं, कहते हैं जबान जो है ना, जबान हमारी इंद्रियों में एक ऐसी इंद्रिय है जो अपना काम तो करेगी करेगी, साथ साथ में दूसरी जो इंद्रिय है उसके सीमा में भी प्रवेश कर जाती है और उसको प्रभावित करती है। यानी कि जबान और इंद्रियों का भी काम कर सकती है। कैसे कर सकती है भाई, इसको देखते हैं। देखिए, जबान सब इंद्रियों में इतनी मजबूत है, इतनी प्रबल है कि जायका लेने के समय, यानी कि जब हम किसी चीज को खाते हैं, ठीक है, टेस्ट लेते हैं, जायका लेने का मतलब है स्वाद लेना, यानी कि टेस्ट करना किसी चीज को। तो लेखक कहते हैं कि जो हमारी जबान है वो जायका लेने के समय सिवाय रस के जो इस प्रधान विषय है, ठीक है, मतलब नॉर्मली क्या होता है जब हम कोई चीज खा रहे होते हैं तो हमें केवल और केवल उसका स्वाद पता लगता है, लेकिन लेखक कहते हैं कि हमें उसके स्वाद के साथ साथ हमें उसकी गंध और उसकी बहुत सारी चीजें भी समझ में आ जाती हैं। इनका ये कहना है। इन्होंने एक एग्जाम्पल दिया है भोजन को आधार बनाकर, बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, इस एग्जाम्पल से आपको समझ में बहुत अच्छे तरीके से आएगा। देखिए, लेखक क्या बोल रहे हैं, कहने कि भोजन अगर गंधाता हो, यानी कि भोजन में से एक दुर्गंध आती हो, गंदी बदबू आती हो, या भोजन के आसपास दुर्गंध आ रही हो, मान लो आप कहीं पे खाना खा रहे हो उसके आसपास से कहीं से बदबू आ रही हो, या भोजन करने के स्थान पर कहीं पे आपको गंदगी दिखाई दे दे, तो आपके गले से कभी भी भोजन नीचे नहीं उतरेगा। अब समझो कैसे हमारी जबान ने अन्य इंद्रियों में प्रवेश कर लिया, ये समझते हैं। देखिए कहते हैं कि जब ऐसा हो, यानी भोजन गंदा हो, या भोजन करने की जगह गंदी हो, या भोजन में से बदबू आ रही हो, या जिस जगह पे भोजन कर रहे हैं वहां से बदबू आ रही हो, तो भोजन हमारे गले से नीचे नहीं उतरता। क्लियर है इतना? आगे देखो, कहते हैं कि उसे जबान पे रखा भी नहीं जाएगा, यानी कि आप रख भी नहीं पाओगे, गले से नीचे तो उतर ही नहीं सकता। यानी जबान का प्रधान विषय जो है वो केवल है टेस्ट लेना, रस करना, ठीक है, स्वाद लेना। लेकिन फिर भी आंखों के माध्यम से गंदगी की सीमा में, नासिका के माध्यम से दुर्गंध की सीमा में प्रवेश करके जबान अपनी महत्व का स्थापित करती है। समझिए, अब जबान का काम था टेस्ट करना, खाना, स्वाद लेना, लेकिन जब गंदगी दिखाई दी तो क्या जबान अपना काम कर पाई? नहीं कर पाई। गंदगी के कारण जबान ने अपना काम नहीं किया। जब उसने गंदी स्मेल को सूंघा, ठीक है, सूंघने के बाद जो गंदी स्मेल आई तो उस स्मेल के कारण क्या हुआ, जबान ने अपना काम नहीं करा। कहीं ना कहीं जबान जो है वो दूसरे क्षेत्रों में भी घुस गई। जैसे कि देखो, आंखों के जरिए हमने क्या करा, गंदी चीजों को देखा, यानी कि आसपास मान लो गंदगी है, उसे हम, हमारी आंखें देख रही है, आंखों को देखने के बाद हमारी जबान ने अपने आप काम करना बंद कर दिया। कहीं ना कहीं जबान जो है वो आंखों के क्षेत्र में भी जा रही है, नाक के क्षेत्र में भी जा रही है, ये आपको यहाँ पे समझाया जा रहा है, ठीक है। इसके बाद देखो, सुगंध या दुर्गंध का अन्य इंद्रियों के साथ सरोकार हो या ना हो, लेकिन जबान के साथ इसका सीधा संबंध है। कैसे, इसके लिए बहुत अच्छा एग्जाम्पल दे रखा है। कहते हैं कि जबान का संबंध नेत्र से भी जुड़ा हुआ है, हमारी आंखों से भी। किसी भी खाद्य पदार्थ का रूप कहीं ना कहीं उसके रस उत्पत्ति का कारण बनता है। जैसे कि एग्जाम्पल मान लीजिए आपका फेवरेट है मिठाई गुलाब जामुन, ठीक है, मान लीजिए कि गुलाब जामुन आपको बहुत ही पसंद है। अब कहीं पे आप जाते हो शादी में, ठीक है, आपके सामने प्लेट में गुलाब जामुन रख के आपको सर्व कर दिए जाते हैं, आपकी आंखें उसको देख रही है, बहुत ही साफ सुथरी जगह पे बहुत अच्छे से सर्व किया है आपको, तो आंखों के कारण क्या है, आप उसको कहीं ना कहीं उसके मतलब आपके मुंह में पानी आने लग जाएगा, उसके रस की उत्पत्ति हो जाएगी। आंखों ने देखा है, जबान ने अभी उसको टच भी नहीं करा, लेकिन आंखों के जरिए ही आपकी जबान उसको समझ चुकी है, ठीक है। तो यही आपको बताया जा रहा है। ये कहते हैं कि स्वच्छ और आकर्षक रूप से प्रस्तुत किया गया पदार्थ देखते ही जीभ से पानी टपकने लग जाता है। बिल्कुल, अब आपको एग्जाम्पल समझ में आया होगा कि साफ सुथरी जगह में आपको अच्छे से प्लेट में रखकर जब आपको गुलाब जामुन दिए जा रहे हैं तो आपको मुंह में पानी आ जाएगा। लेकिन आप सोचो कि एक गंदगी, एक गंदी सी प्लेट में आपको गुलाब जामुन रख के दिया जाए जिसमें गंदगी पड़ी हो, तो क्या आप उसको, आपको मुंह में पानी आएगा या आपको उसको खाने का मन करेगा? बिल्कुल नहीं करेगा। यही महत्व जो है आपको लेखक समझा रहा है। आगे देखते हैं।
ये निबंध जो है वो विभिन्न उदाहरणों के द्वारा एक और जबान के माध्यम से अस्वादिष्ट और दुर्गंध युक्त भोजन पहचानने की शक्ति के कारण उसके महत्व को भी सिद्ध कर रहा है, तो दूसरी तरफ जबान के चटोरेपन की प्रकृति भी बता रहा है। चटोरेपन का मतलब क्या है यहाँ पे? चटोरेपन का मतलब होता है लालची प्रवृत्ति। यहाँ पे चटोरेपन का मतलब है मनुष्य की लालची प्रवृत्ति, क्योंकि मनुष्य जो होता है वो लालची होता है स्वभाव से। ये प्रवृत्ति कई बार उसकी मुसीबतों को बुलावा देती है। कई बार लालच, आपने सुना है ना, लालच बुरी बला है, वही आपको बताया। कई बार हमारा लालच कहीं ना कहीं हमारी मुसीबत को भी बुलावा दे देता है। ये एक अवगुण है जो सदैव नुकसान का कारण बनता है। चटोरी जीभ लाखों रुपया चाट बैठती है, यानी कि चटोरी जीभ जिसकी होती है वो लाखों रुपए का नुकसान करवा बैठता है। और ये निबंधकार जो है वो जबान के लक्षणात्मक प्रयोग के द्वारा मानव जीवन में जो लालच है और जो स्वा-, स्वार्थ के कारण जो हमको हानि होती है वो बता रहे हैं। यानी समझ रहे हो, लेखक ने हमारी जुबान के जरिए, चटोरी जुबान के जरिए, यानी लालची व्यक्ति का जो जो हानि हो सकती है उसको रेखांकित किया, यानी हानि के बारे में बताया है। इस निबंध में उन्होंने स्पष्ट रूप से कहा है कि मनुष्य तब तक जितेंद्रिय नहीं हो सकता, मनुष्य तब तक किसी ची-, अपनी इंद्रियों को जीत नहीं सकता। जितेंद्रिय किसे कहा, कहा जाता है? जिसका अपनी इंद्रियों पे कंट्रोल हो। एग्जाम्पल, जैसे मान लो आपको छोले भटूरे बहुत पसंद हैं, लेकिन आपने प्रण लिया है कि मैं छोले भटूरे बिल्कुल नहीं खाऊंगा क्योंकि ये जंक फूड है, ये शरीर को नुकसान करता है। ठीक है, ये हमारे शरीर को नुकसान करता है, आप जानते हैं, आपने प्रण लिया है कि मैं कभी भी छोले भटूरे नहीं खाऊंगा, लेकिन आप कहीं से जा रहे हैं और आपके सामने छोले भटूरे बिक रहे हैं और आप अपनी चटोरी जुबान के कारण नहीं रुक पाए, आपने अपने प्रण को तोड़ दिया और जाके सोच, आपने सोचा चले एक बार खा लेता हूँ क्या ही होगा, और आपने खा लिया, तो इसे बोलते हैं चटोरी जुबान और अपनी इंद्रियों पे कंट्रोल ना होना। और वो व्यक्ति, जो व्यक्ति अपनी सभी इंद्रियों पे कंट्रोल कर लेता है उसको जितेंद्रिय कहते हैं, यानी कि उसने अपनी इंद्रियों को जीत लिया है। ठीक है, ये कहते हैं कि मनुष्य तब तक जितेंद्रिय नहीं हो सकता जब तक वह सभी इंद्रियों में रसना को अपने वश में ना कर ले, यानी कि सभी इंद्रियों में से खासकर तो सभी इंद्रियों को तो वश में करे और खासकर जुबान को अपने वश में ना कर पाए, तब तक कोई व्यक्ति जितेंद्रिय नहीं हो सकता। ये कहते हैं कि जबान पर नियंत्रण रखकर हम बाकी सभी पर अपना अधिकार जमा सकते हैं। ठीक है, अगर हमने जबान पे अपना नियंत्रण कर लिया तो हम सभी इंद्रियों पे कहीं ना कहीं अपना, ठीक है, अपना कंट्रोल कर लेंगे। आगे देखिए, व्यक्ति का फायदा और नुकसान दोनों की वजह जबान है। इसका अगर सही प्रयोग किया जाए तो मित्र और शत्रु दोनों बना लेते हैं। ठीक है, अगर इसका सही से प्रयोग ना हो, सही से प्रयोग हुआ तो हम दोस्त बना लेंगे और सही से प्रयोग नहीं हुआ तो हम दुश्मन बना लेंगे। जबान का एग्जाम्पल दे रखा है, कहते हैं कि वाणी की ओर इशारा करते हुए निबंधकार एक एग्जाम्पल देते हैं। कागा काको धन हरे, कोयल काको दे, मीठी वचन सुनाए के सबको अपनों करी ले। यानी कि जो कौवा होता है ना, जो कागा होता है, वो किसी को धन नहीं देता, ना ही कोयल कुछ दे रही है, लेकिन फिर भी कोयल की जो मीठी वाणी होती है कहीं ना कहीं उससे वो हमें अपनी ओर कर लेती है, ठीक है। देखिए यहाँ पे एग्जाम्पल देखिए, कहते हैं कौवा किसी की धन संपत्ति नहीं हरता, किसी को धन संपत्ति नहीं देता, किसी को हानि नहीं पहुंचाता, ना ही कोयल किसी को धन संपत्ति देती है ना हानि पहुंचाती है, फिर भी कोयल को सभी को प्यारी होती है। दोनों ही जीवों में क्या अंतर है? कौवे की जो आवाज होती है, वाणी होती है, वो कर्कश होती है, यानी चुभन वाली होती है। कौवे की आवाज ज्यादा पसंद नहीं होती लोगों को, लेकिन कोयल की जो आवाज होती है, वाणी होती है, वो मीठी आती है, इसीलिए कोयल को लोग पसंद करते हैं। समझ गए? इस एग्जाम्पल में यही बताया जा रहा है, यानी कि जो हमारी वाणी होती है ना, वो किसी के प्रिय, हमको किसी का प्रिय बना सकती है तो किसी का अप्रिय भी बना सकती है। अगर हम किसी से बहुत प्यार से बात करते हैं तो लोग हमें पसंद करेंगे, अगर हम किसी से गुस्से से बात करते हैं तो लोग हमको पसंद नहीं करेंगे। यही आपको बताया जा रहा है, ठीक है। समाज की ये सामान्य प्रवृत्ति है कि जो कटुभाषी हैं, जो जो बदजबान टाइप के व्यक्ति हैं, उसको कोई पसंद नहीं करता। लोग कटुभाषी या बदजबान जो लोग होते हैं उनसे मिलने से भी हिचकते हैं। बालकृष्ण भट्ट जो है उन्होंने सभ्य आचरण के लिए जबान को ही प्रतीक के तौर पे बताया है, ठीक है। किसी भी व्यक्ति का जो व्यक्तित्व होता है, जो उसकी पर्सनैलिटी होती है, उसकी पहचान जो होती है उसकी वाणी से होती है। अगर किसी की वाणी अच्छी है, बोलने का तरीका अच्छा है, तो लोग उसे अच्छा मानते हैं। अगर किसी का बोलने का तरीका बुरा है तो उसको बुरा मानते हैं। मानव जीवन के इतिहास की ओर अगर हम नजर डालें तो लेखक इस संबंध में लिखते हैं कि लिखने से पहले बोलने की प्रक्रिया शुरू हुई है, यानी कि लिखना तो इंसान बाद में सीखा है, पहले वो बोलना सीखा है। और आरंभिक दिनों में कहना और कान से सुनकर उसको याद रखने की प्रति जो प्रवृत्ति होती थी। पहले जब लिखना नहीं आया था तब लोग बोलते थे और बोलने वाले की बातों को सुनकर ही याद रखा जाता था, यही होता था। लेकिन ये लिखने की प्रवृत्ति तो बाद में आई है, तो पहले क्या होता था ये आपको समझाया लेखक ने। सभी विधाएं इसी प्रक्रिया के साथ एक दूसरे के तक पहुंचती है, यानी जबान के जरिए। निबंधकार ने जबान के ही आधार पर मनुष्य को जानवरों से अलग और श्रेष्ठ बताया, क्योंकि देखिए मनुष्य के पास क्या है, जबान है, अपनी एक भाषा है जिसे वो बोलते हैं, एक दूसरे की भावनाओं को समझते हैं, इसीलिए मनुष्य श्रेष्ठ है ऐसा कहा जाता है, ठीक है। बोलना, सुनना, लिखना ये सभ्यता के विकास की प्रक्रिया है। जैसे जैसे सभ्यता का विकास हुआ तब लोगों ने बोल सुनना और लिखना ये सब स्टार्ट करा, लेकिन पहले तो बोलना सुनना यही चलता था, लिखना तो बाद में आया है। वे ये भी बताते हैं कि कोई भी विधा अगर पहले जबान की प्रक्रिया से उत्पन्न नहीं हुई होती तो नेत्र, स्पर्श या अन्य इंद्रियों का तो कोई काम ही नहीं रह जाता, ठीक है। यानी कि सबसे ज्यादा महत्व किसको दे दिया इन्होंने, जबान को। आगे देखो ये क्या कहते हैं, इन्होंने मानव का जो स्वभाव है उसका बहुत गहराई से परीक्षण किया और बाद में ये निष्कर्ष निकाला कि जबान का जो महत्व है वो कहीं ना कहीं क्रोध से भी जोड़कर उसको देखा जा सकता है। कहते हैं कि क्रोध पर नियंत्रण रखने का एकमात्र उपाय है जबान पर नियंत्रण रखना। बिल्कुल सही। अब मैं समझाता हूँ, देखिए होता क्या है, मान लो हमें कई बार किसी पे बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है, तो गुस्से के समय में हमें क्या होता है, हम उससे गाली गलौज कर लेते हैं।
ठीक है, हम उससे उल्टा सीधा बोल देते हैं, सुन लेते हैं, ये सब हो जाता है। तो अगर गुस्से में हमने अपनी जबान पे कंट्रोल रख लिया तो बहुत सारी चीज़ें आगे की बच जाएंगी। तो यही बताया कि अगर गुस्सा को नियंत्रण में रखना है तो जबान को नियंत्रण में रखना सीखना पड़ेगा। और इसी इन, ये वही इंद्रिय है जो हमें भारी नुकसान होने से बचा सकती है। ठीक है, जबान पे अगर हमारा कंट्रोल है तो भारी नुकसान से हमको बचा देगी। जबान को दबाना क्रोध को दबाए रखने का ही उपाय है। इसी के साथ साथ ज्यादा बोलने से होने वाले नुकसान के बारे में भी उन्होंने अलग-अलग उदाहरण देकर स्पष्ट किया है। ये कहते हैं कि जो वाचाल होते हैं, वाचाल लोग जो मतलब बहुत ज्यादा बोलते हैं, जिनकी बहुत ज्यादा बोलने की आदत होती है, जो इससे मजबूर होते हैं, उनका ध्यान बिल्कुल नहीं रहता कि किस बात पे बोलने से किसी को क्या हानि या क्या लाभ हो सकती है। वो कभी भी सही समय और सही जगह पर नहीं बोलने या चुप रहने की हानि या लाभ हो सकता है। ठीक है, कहने का मतलब है अगर हम सही समय पे सही बात बोलेंगे तो हमें लाभ होगा, लेकिन अगर हम गलत समय पे, ठीक है, हम उल्टी सीधी कुछ बात बोल देंगे तो उससे हमें नुकसान भी हो सकता है। निबंध पे जबान पर नियंत्रण ना रख पाने से होने वाले नुकसान को भी बताया गया है और महाभारत का संग्राम का एग्जाम्पल दिया है। बहुत अच्छा एग्जाम्पल है ये। देखिए लेखक क्या कहते हैं, महाभारत का संग्राम जो हुआ था वो भी जीभ के जीभ के ना दबाने के बदौलत हुआ था। यानी अगर जीभ को कंट्रोल में रख लिया जाता तो महाभारत नहीं होती। द्रौपदी यदि ऐसा ना बोलती कि अंधे के बेटे अंधे होते हैं, तो कहीं ना कहीं ये बात, ठीक है, दुर्योधन और पांडवों के बीच में कहीं ना कहीं वो एक नफरत ना बनती और इतना बड़ा युद्ध ना होता जो अठारह दिन तक चलता रहा और इतना ज्यादा इतनी सेना मारी गई, ये सब ना होता। वो ये कहते हैं कि इसका अर्थ बिल्कुल ये नहीं लगाना चाहिए कि हम बोलना छोड़ दें। ठीक है, इसका मतलब ये नहीं कि आप बोलना ही छोड़ दो, लेकिन सही समय पे सही जगह पे सही तरीके से बोलना, ये समझा रहा है लेखक। बेवजह किसी की बुराई करना, किसी की निंदा करना, अपने दिल को बहलाने के लिए किसी की कमियां निकालना, ये सही नहीं है। ठीक है, जो वाचाल हैं, जो वज्रभाषी लोग हैं, जो व्यंग करते हैं दूसरों के बारे में, उनके बारे में बालकृष्ण भट्ट लिखते हैं कि आवश्यक नहीं है कि ईश्वर ने मुंह में जीभ दी है तो हमें कुछ ना कुछ बोलना ही है, उसको हमें कंट्रोल पे भी रखना है। ठीक है, कई बार क्या होता है हम बोल देते हैं लेकिन बाद में पछताना पड़ता है। इस सिलसिले में नवाब और स्त्रियों से संबंधित कुछ उदाहरण जो है वो भी दिए हुए हैं। लेखक कहता है कि जो मृदुभाषी होते हैं, जिनकी बोली मीठी होती है, अपनी बोली के कारण वो किसी को अपनी तरफ आकर्षित कर लेते हैं। कम बोलना, सही बोलना, उचित समय और उचित स्थान पर बोलना हमारी पर्सनैलिटी को संवारता है, हमारे संस्कार और स्वभाव को प्रदर्शित करता है। हमारी पहचान हमारी जबान ही है। ठीक है, इसी के द्वारा हम पहचाने जाते हैं। ये जबान ही सभी इंद्रियों में श्रेष्ठ और महत्वपूर्ण है।
इसी संदेश के साथ लेखक अपनी बात को समाप्त कर देता है और हमारा निबंध खत्म हो जाता है। तो आपको समझ में आया कि जुबान जो है वो कितनी महत्वपूर्ण है हमारी पांचों इंद्रियों में, इसी के महत्व को ही समझाया है इस निबंध के अंदर। आई होप आपको निबंध समझ में आया होगा। अब करेंगे हम इससे बनने वाले कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखिए, दो तरह के क्वेश्चन बनते हैं इस निबंध से। एक तो आपसे निबंध का प्रतिपाद्य पूछा जा सकता है। प्रतिपाद्य जो होता है आपको अपने शब्दों में लिखना होता है। एक चीज को ध्यान रखिए, प्रतिपाद्य में आप निबंध की summray समझा सकते हो, जो भी आपने निबंध में समझा है सब कुछ आप लिख सकते हो, सब चलेगा, लेकिन आप अपने शब्दों में लिखना है, यानी लैंग्वेज को अपने अनुसार आपको रखना है। एक तो क्वेश्चन ये आ जाएगा तो आप आराम से बता दोगे कि इस निबंध में पांच इंद्रियों के बारे में बताया गया है, उसमें जबान जो है वो सर्वश्रेष्ठ है, इस तरीके से। दूसरा क्वेश्चन बनता है कि जबान जो निबंध है इसकी समीक्षा कीजिए, तो समीक्षा भी आपको अपने शब्दों में करना है। तो इसमें सबसे पहले बात करते हैं वैयक्तिकता। क्या होता है कि जो देखिए निबंध एक ऐसी विधा है जिसमें किसी विषय पे बहुत विस्तार से लिखा जाता है, यानी कि जो लिखने वाला होता है, जैसे मान लीजिए मैं लिख रहा हूँ कोई निबंध, तो मैं अपने अनुसार लिखूंगा, ठीक है, यानी कि मेरे व्यक्तिगत विचार कहीं ना कहीं निबंध में आएंगे। तो निबंध के द्वारा जो निबंधकार होता है उसके जो गुण होते हैं या उसकी जो व्यक्तिगत अनुभव होते हैं उसकी छाप कहीं ना कहीं पड़ जाती है निबंध में, और छाप अगर निबंध में पड़ेगी तो वो पाठक पे भी पड़ेगी, यानी पाठक उसको पढ़ने वाला है तो उस पर भी कहीं ना कहीं उसका असर पड़ता है। भट्ट जी ने अपने विचार को बिना किसी संकोच के पाठक के सामने प्रस्तुत किया है, क्योंकि उन्हें जैसा लगता था जबान के बारे में उन्होंने जबान के बारे में वैसा लिखा है, उन्हें आंख के बारे में जैसा लगता था उन्होंने आंख के बारे में वैसा लिखा है, यानी कि डिटेल में समझाया है। फिर उन्होंने जबान के चटोरेपन, चटोरेपन का मतलब क्या होता है? चटोरेपन का मतलब होता है मनुष्य की लालची प्रवृत्ति, प्रवृत्ति, तो इसके बारे में भी उन्होंने बताया है, ठीक है। साथ ही उन्होंने वाचाल होने की हानि का भी वर्णन किया है, यानी वाचाल मतलब जो लोग बहुत ज्यादा बोलते हैं, बेवजह बोलने लग जाते हैं, बहुत ज्यादा बोलते हैं, उनके बारे में भी उन्होंने बताया कि उससे क्या नुकसान हो सकते हैं, ठीक है। भट्ट जी ने जबान को पांचों इंद्रियों में सबसे बेहतर यानी सर्वश्रेष्ठ बताया है, और जबान का जो महत्व है उन्होंने ये नहीं कि डायरेक्ट दो चार लाइनों में समझा दिया हो, बाकायदा उसके लिए उन्होंने तर्क दिया है, लॉजिक दिया है, प्लस आपको उन्होंने बहुत सारे उदाहरण दे के समझाए हैं, जैसे महाभारत का उदाहरण हो गया, या, या एक उदाहरण ये था कि जब खाना हो और वो गंधाता हो, उसमें गंदी स्मेल आती हो तो हम नहीं खा सकते, वो भी उदाहरण था। तो इस तरीके से उन्होंने लॉजिक तो दिया है, उसके साथ साथ उन्होंने एग्जाम्पल भी दे रखे हैं। फिर क्या है, निबंध जो होता है एक स्वच्छंद भावात्मक विचार प्रधान विधा होती है। इसमें क्या होता है, लेखक जो होता है वो किसी विषय पर अपनी भावनाओं और अपने विचारों को व्यक्त करता है और विचारों को बहुत ही सहजता के साथ लिखता है। कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि निबंध लिखते समय जो लेखक है वो अपने विचारों से भटक जाए, यानी अपने टॉपिक से भटक जाए। जब मान लो निबंध लिखते समय वो अपने टॉपिक से भटक जाएगा तो तारतम्यता, एक तारतम्यता बनी होती है पाठक के सामने, वो टूट जाएगी। उसको लगेगा यार टॉपिक ये चल रहा था, अब मैं पढ़ के आ रहा हूँ, कहीं से अलग चीजें आ जाती, तो कहीं ना कहीं उसका जो एक, अ, एक जुड़ाव होता है ना निबंध से वो टूट जाता है। लेकिन भट्ट जी ने ऐसा बिल्कुल भी नहीं करा। उनका निबंध जो है जबान शुरू से लेके आखिर तक आपको कहीं ना कहीं इंद्रियों के आसपास ही रहेगा, ठीक है। एग्जाम्पल बहुत सारे हैं लेकिन निबंध भटका नहीं है अपनी जगह से, तो ये इनकी बहुत अच्छी खूबी है, आप ये कह लो कि उन्होंने निबंध को बहुत अच्छे से समझाया है, तो आप ये बता सकते हो। फिर क्या है कि रोचकता, आपको पता है ये ललित प्रधान निबंध है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है। तो निबंध के द्वारा जो निबंधकार हैं यानी कि हमारे जो बालकृष्ण भट्ट जी हैं, इन्होंने पाठकों को नीरस सामग्री नहीं दी है, यानी कि एक ऐसी सामग्री नहीं दी है लिख कर कि जिसे पढ़ के जनता बोर हो जाए या उसको छोड़ दे बीच में, बल्कि उन्होंने उसको इतना ज़्यादा इंटरेस्टिंग बनाया है, इतना बढ़िया तरीके से उसको समझाया है एग्जाम्पल के साथ, तर्क के साथ, कि वो लोगों को रोचक लगता है, ठीक है, ये है। तो यहाँ पे देखो आपको शॉर्ट में समझाया है, इसको आप और डिटेल में लिख सकते हो। जो जो हमने इस निबंध में पढ़ा है वो सारे पॉइंट आप यहाँ पे लिख के समझा सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत।